झारखंड पीसीएस का एग्जाम आने वाला है जेपीएससी, तो उसके लिए कई सारे लोगों ने बोला था कि झारखंड के ऊपर कुछ मटेरियल होना चाहिए, कुछ जीके मटेरियल, जीके, जीएस और करंट अफेयर। तो इसमें देखिए जी, ये झारखंड के ऊपर हम लाए, ये झारखंड से रिलेटेड जितना भी स्पेशल जीके, ये पहला पार्ट होगा। और इसमें जितने भी फैक्ट वाइज क्वेश्चन आते हैं और जितना भी है, इसमें देखिए इंग्लिश में लिखा हुआ है, हिंदी में मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा तो इंग्लिश में हो जाएगा टोटल ये। तो ये पहला पार्ट है इसका, JHARKHAND Special GK JPSC exams के लिए। देखिए झारखंड एक स्टेट है ईस्ट इंडिया में, और ये स्टेट, ये इंडिया का ट्वेंटी एट्थ स्टेट है। ये, ये देखिए लिखा हुआ है, मैंने इसलिए हाईलाइट करके रखा है। पंद्रह नवंबर दो हज़ार को बना था ये स्टेट, और ये बिहार से काट के बनाया गया था। बिहार का जो साउथ वाला पार्ट है वो काट दिया गया था। ये देखिए इसका मैप देख लीजिए, इसमें ये ऊपर बिहार है और इसका जो साउथ वाला जो पार्ट है ये काट के झारखंड बना दिया गया था पंद्रह नवंबर दो हज़ार को। और ये इंडिया का ट्वेंटी एट्थ स्टेट है, तो ये फैक्ट याद रखिएगा। देखिए स्टेट पीसीएस एग्जाम में आपको फैक्ट जरूर याद रखना चाहिए, तो ये फैक्ट जरूर याद रखिएगा। पंद्रह नवंबर दो हज़ार डेट ऑफ फॉर्मेशन है झारखंड स्टेट की, और ये ट्वेंटी एट्थ स्टेट है। ट्वेंटी नाइन्थ स्टेट कौन है? तेलंगाना। और ये बना था बिहार रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट से, और ये पंद्रह नवंबर दो हज़ार इसलिए डेट चूज की गई थी क्योंकि उस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है, जो कि झारखंड के बहुत ही ज़्यादा लीजेंडरी भगवान है बिरसा मुंडा। तो ये हो गया झारखंड की स्टार्टिंग। झारखंड देखिए, अब ये जरूर आपको याद रखना चाहिए कि झारखंड अपनी बाउंड्री किस किस से शेयर करता है। नॉर्थ में झारखंड के ये बिहार और उत्तर प्रदेश है नॉर्थ में, और नॉर्थ वेस्ट में ये उत्तर प्रदेश है, नॉर्थ में है बिहार, छत्तीसगढ़ है वेस्ट में, और उड़ीसा है साउथ में, वेस्ट बंगाल है ईस्ट में। देखिए ये मैप में दिया हुआ है, ये पूरा झारखंड है, और ये नॉर्थ में इसके बिहार है यहाँ पे, इधर ये नॉर्थ वेस्ट में है यूपी, इधर है वेस्ट में छत्तीसगढ़, ईस्ट में है वेस्ट बंगाल, और साउथ में है उड़ीसा। ये उड़ीसा इसको पहले बोलते थे, अब इसका नाम हो गया है O D I S H A. ये दो हज़ार ग्यारह में नेम चेंज हुआ था इसका, तो आप याद रखिएगा इसको। अब देखिए झारखंड की कैपिटल है रांची, तो city of Ranchi is the capital of Jharkhand, and Dumka is the sub capital, सब दुमका सब कैपिटल है। जो जमशेदपुर है वो झारखंड की लार्जेस्ट और बिगेस्ट इंडस्ट्रियल सिटी है, तो आप ये याद रखिएगा जरूर। जो जमशेदपुर है वो लार्जेस्ट सिटी है और बिगेस्ट इंडस्ट्रियल सिटी है। यहाँ पे देखिए जमशेदपुर को टाटा सिटी भी बोलते हैं, क्योंकि टाटा की, टाटा जो कंपनी है उसकी कई सारी वहाँ पे, जैसे टाटा मोटर्स का प्लांट लगा हुआ है वहाँ पे, टाटा स्टील का है जमशेदपुर में, और भी टाटा की कई सारी छोटी-छोटी एंसिलरीज हैं और छोटी-छोटी कंपनियां हैं। झारखंड फेमस किस लिए? झारखंड अपने जो रिच, जो को-, कई सारा मिनरल रिसोर्सेज हैं झारखंड में, इसके लिए काफ़ी फेमस है। छोटा नागपुर को प्लेटू का जो पार्ट है वो, वो काफ़ी ज़्यादा मिनरल रिच है, जैसे कि यूरेनियम है, यूरेनियम पाया जाता है झारखंड में, ये जादूगुदा माइंस में, फिर माइका है, फिर बॉक्साइट है, ग्रेनाइट है, गोल्ड है, सिल्वर है, ग्रेफाइट है, मैग्नेटाइट है, डोलोमाइट है, फायर क्ले है, क्वार्ट्ज और फील्ड्स पर है कोल। देखिए झारखंड में ये वैसे भी वन ऑफ द लार्जेस्ट जो कोल रिजर्व है वो इंडिया के, वो झारखंड में ही पाए जाते हैं। फिर आयरन भी है और कॉपर भी है, मतलब ओवरऑल ये झारखंड मिनरल वाइज इंडिया के टॉप थ्री स्टेट में आता है, मिनरल के प्रोडक्शन में, मिनरल के रिसोर्सेज में। फॉरेस्ट और वुडलैंड ऑक्यूपाई करते हैं 29% ऑफ द स्टेट, जो कि अमंग द हाईएस्ट है। देखिए झारखंड का स्टेट एनिमल है एलिफेंट, आप याद रखिएगा। ये स्टेट एनिमल और स्टेट जो सिंबल्स होते हैं ये आप स्टेट पीसेस के लिए जरूर याद रखिए। स्टेट एनिमल झारखंड का है एलिफेंट और स्टेट बर्ड है कोयल, के ओ ई एल। फिर स्टेट फ्लावर है झारखंड का पलाश और स्टेट ट्री है साल, एस डबल ए एल। तो ये हो गया स्टेट, जो भी स्टेट सिंबल्स हैं झारखंड के। फिर ये कुछ डेटा है 2011 के सेंसस के हिसाब से। ये देखिए झारखंड के जितने भी फैक्ट और फिगर है आप एकदम याद कर लीजिए, क्योंकि ये इन सब एग्जामों में जो भी पीसीएस एग्जाम्स होते हैं और जो भी वहाँ के झारखंड के और भी एग्जाम्स होते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, उसमें ये सब जरूर आएगा। 2011 का जो लेटेस्ट सेंसस था उसके हिसाब से झारखंड की पॉपुलेशन है 3.3 करोड़ और मेल पॉपुलेशन है उसमें 16.9 करोड़, 1.69 करोड़ और फीमेल है 1.6 करोड़। सेक्स रेशियो झारखंड का याद रखिए, सेक्स रेशियो झारखंड का है 948। सेक्स रेशियो मतलब 1000 मेल पे कितनी महिलाएं हैं या कितनी फीमेल है। लिटरेसी रेट है झारखंड का 2011 के हिसाब से 66.4%। ये देखिए आप देख लीजिए, इसको जूम कर दे रहा हूं मैं। पॉपुलेशन झारखंड की 3.3 करोड़ है, फिर मेल पॉपुलेशन 1.69 करोड़ है, फीमेल है 1.6 करोड़, सेक्स रेशियो है 948। लिटरेसी है 66.4%। लिटरेसी का मतलब होता है 7 साल से ऊपर और आपको लिखना पढ़ना और समझना उसी लैंग्वेज में आता हो तो इंडिया में लिटरेसी, उसको लिटरेट बोलते हैं, तो बस वही है। मेल लिटरेसी है झारखंड में 76.84, फीमेल लिटरेसी है 52.04। झारखंड में भाषाएं कौन कौन सी बोली जाती हैं? Languages spoken in Jharkhand, Hindi, Santhali, Mundari, Bengali, Odia, Kurukh, ये कुछ भाषाएं बोली जाती हैं। डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन यानी कि पॉपुलेशन डेंसिटी यानी कि 1 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में कितने लोग रहते हैं, number of people living in 1 kilometre square of area, तो पॉपुलेशन डेंसिटी है झारखंड की 414, 414 पर्सन्स पर किलोमीटर स्क्वायर। झारखंड में टोटल 24 नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट हैं, ये भी आप याद रखिएगा। जो दूसरे स्टेट वाले हैं उनको याद रखने चाहिए। नंबर ऑफ सब डिविजन्स हैं JHARKHAND में 38 है। नंबर ऑफ ब्लॉक्स हैं JHARKHAND में 263, नंबर ऑफ विलेजेस हैं JHARKHAND में 32,620, 32,620। नेशनल हाईवे JHARKHAND से कितना पास हुआ है? 1844 किलोमीटर। स्टेट हाईवे हुआ है 6,880 किलोमीटर, इतना है JHARKHAND में। टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है JHARKHAND का seventy seven, nine point seven zero lakh hectare. तो ये कुछ फैक्ट है। देखिए ये जितना भी फैक्ट है मैंने JHARKHAND की गवर्नमेंट साइट से और कई सारी ऑथेंटिक साइट से उठाया है, तो सेंसस ऑफ इंडिया से जैसे भी लिया है, और भी फैक्ट है इसमें देख लीजिए। जैसे ये देखिए टोटल JHARKHAND का सेंसस जो 2011 का था और 2001 का जो सेंसस है उसका कंपैरिजन है कि क्या, क्या, क्या क्या चेंजेस हुए हैं 2001 के सेंसस में और 2011 के सेंसस में। देखिए 2001 में JHARKHAND की पॉपुलेशन थी 2.69 करोड़, अब JHARKHAND की पॉपुलेशन हो गई 3.3 करोड़। तो ये टोटल इतनी एक्चुअल इतनी पॉपुलेशन हो गई है। मेल की पॉपुलेशन 2001 में थी तेरह पॉइंट एट, one point three eight crore, अब हो गई 1.69 करोड़। फीमेल की पॉपुलेशन भी बढ़ गई 1.3 से 1.6 करोड़। पॉपुलेशन ग्रोथ जो टोटल एक डिकेड का होता है वो घटा है। देखिए पहले था ये 23.19%, अब 22.42%, बहुत ही मिनिमल घटा है लेकिन घटा है। ये पॉपुलेशन ग्रोथ जो डिकेडल पॉपुलेशन ग्रोथ होता है वो घटा है। Population percentage of total population मतलब इसकी इंडिया में परसेंटेज बढ़ी है, पहले 2.62% थी JHARKHAND की पॉपुलेशन इंडिया की पॉपुलेशन की, अब हो गई है 2.72%, मतलब JHARKHAND में इंडिया का 2.72% लोग रहते हैं। सेक्स रेशियो बढ़ गया है, पहले 941 था अब 948 हो गया है JHARKHAND का। चाइल्ड सेक्स रेशियो का मतलब होता है 0 से 6 इयर्स तक का, 0 से 6 साल तक का जो भी चाइल्ड है उसमें मेल और फीमेल का रेशियो, तो वो पहले 965 था अब 948 हो गया है, तो ये भी, ये तो घटा है। ओवरऑल सेक्स रेशियो बढ़ा है लेकिन ये, ये चाइल्ड सेक्स रेशियो घटा है। डेंसिटी देखिए बढ़ी है, 338 थी पहले, मतलब 338 लोग रहते थे पर किलोमीटर स्क्वायर एरिया में, लेकिन अब 414 लोग रहते हैं, 414 लोग रहते हैं। वो माइल स्क्वायर में भी वही बढ़ गई है 875 से अब 1072 हो गई है। एरिया पहले, एरिया तो उतना ही है, एरिया कितना है JHARKHAND का 79,716 किलोमीटर स्क्वायर, यानी कि 79,716। फिर ये टोटल अगर आप चाइल्ड पॉपुलेशन देखेंगे तो पहले 49 लाख थी या 53 लाख हो गई है। मेल पॉपुलेशन देखेंगे इस चाइल्ड में तो ये पहले ये two point five, twenty five lakh थी, अब ये 27 लाख हो गई है। और फीमेल चाइल्ड अगर देखेंगे 0 से 6 एज तक के तो अब हो गए टू ट्वेंटी सिक्स लाख।
लिटरेसी अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल झारखंड की तो लिटरेसी काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है, तेरह परसेंट बढ़ गई है। पहले दो हज़ार एक में झारखंड की लिटरेसी थी fifty three point five six percent, अब झारखंड की लिटरेसी हो गई sixty six point four one percent. मतलब सात साल से ऊपर जितने भी लोग हैं झारखंड में उन, उनको अगर लिट-, देखिए लिटरेसी जो होती है एग्जैक्ट लिटरेसी, वो सात साल से ऊपर कोई भी अगर पढ़ लेगा और उसी लैंग्वेज में समझ लेगा और लिख लेगा तो उसको लिटरेट मानते हैं। तो वो लिटरेसी का परसेंट झारखंड में है sixty six point four one. Male literacy है seventy six point eight four, female literacy है fifty five point four two. तो ये है इसमें टोटल लिटरेट्स नंबर है झारखंड में वन पॉइंट एट करोड़, मतलब तीन पॉइंट थ्री करोड़ लोगों में से सिर्फ वन पॉइंट एट, अ, करोड़ लोग इसमें लिटरेट हैं। मेल लिटरेट है उसमें से वन करोड़ और फीमेल लिटरेट है इसमें से इतना सेवेंटी फोर लाख। तो ये पहला पार्ट है, दूसरा पार्ट भी बनाता हूँ।